Sindhi special moong बना रहे हैं। बड़ी ही हेल्दी recipe है ये। इसमें fibre की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है और blood pressure को भी ये कंट्रोल में रखती है। वीडियो एंड तक देखें, channel subscribe करें। मैं Nikita Ahuja स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे channel में। तो चलिए शुरू करते हैं। अब एक प्रेशर कुकर में मैंने दो बड़ी चम्मच तेल ऐड किया है। आप चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे। जैसे ही ये स्प्लटर होने लगता है उस समय बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ों की मात्राएं डिस्क्रिप्शन बॉक्स या सबटाइटल्स में चेक कर सकते हैं। हमें प्याज ब्राउन कलर होने तक कुक करना है। जब देखेंगे इस प्रकार का कलर हो चुका है उस समय इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट। मैंने यहाँ क्रश कर कर इन्हें ऐड किया है। अगर आप पहले ही ऐड करेंगे तो ये जल सकते हैं, इसीलिए ब्राउन कलर होने के बाद ही इन्हें ऐड करें। और फिर इसमें पानी ऐड कर दीजिए ताकि ये ओवर कुक ना हो। Tomato puree ऐड करें, चाहे तो बारीक काट कर टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। इसे एक दो मिनट के लिए मिलाने के बाद नमक ऐड करें स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ सेंधा नमक का इस्तेमाल किया है, ये काफ़ी हेल्दी होता है। अब लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। लाल मिर्च पाउडर हिसाब से ऐड करें क्योंकि हरी मिर्च भी हमने ऑलरेडी ऐड कर रखी है। अब पाँच से छः मिनट के लिए कुक होने देंगे ताकि जो टमाटर की रॉ स्मेल है वो निकल जाए। जब इस प्रकार का उबाल आ जाता है उस समय इसमें moong ऐड करेंगे जिन्हें मैंने आधे घंटे के लिए भिगो कर रखा था। आप एक बार मिला दीजिए Garam masala ऐड करते हुए और फिर हमें इसे सीटी लगानी है करीबन चार। आप बीच में चेक करके देखिएगा, अगर moong सॉफ्ट हो चुके हैं तो ज़्यादा सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं है, और अगर आपको थोड़े ड्राई moong पसंद है तो सीटी ज़्यादा लगाएं। मैंने यहाँ चार सीटी लगाई है और ये moong जो है इसी प्रकार की कंसिस्टेंसी मुझे रिक्वायर्ड है, बन चुके हैं। अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर देती हूँ बकेट में। तो ये sindhi Style में moong बनकर रेडी है। बहुत ही healthy recipe है, protein और fibre की मात्रा काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। इसे आप चपाती या नान के साथ खा सकते हैं। मैं सिर्फ moong खाने वाली हूँ क्योंकि ये बहुत ही पौष्टिक है और चपाती मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है। आप भी बनाएं, कमेंट में मुझे बताएं कैसी रही आपके लिए sindhi moong की recipe. पसंद आती है वीडियो लाइक, शेयर और channel subscribe ज़रूर से करें। सारे सोशल मीडिया अकाउंट अकाउंट्स पर हमें फॉलो करें। Instagram Nikita cookbook, Facebook, YouTube, Twitter Nikita Ahuja. This is me Nikita signing off. Until next time, bye bye, take care, have a nice day and stay healthy.